आजाग नेशन न्यूज पैनी नजर हर खबर सरकारी निर्माण में भ्रष्टाचार तो हर एक सरकार में होता चला आया है मौजूदा सरकार भ्रष्टाचार को खत्म करने की बात कर रही है दावा यह भी किया जाता है कि उनकी सरकार में कोई भ्रष्टाचार नहीं हो रहा मगर उनके द्वारा कराए गए निर्मान में भी धश्टाचार की दीमक लगी हुई है। बरेली में भी केंदर सरकार की योजना राश्ट्रिय ग्रामीन स्वास्थि मिशन के तहट विकास खंड भोजीपुरा के ग्राम दलपतपुर में बनने वाली बिल्डिंग में भी जम कर घपले बाजी हुई। इस बिल्डिंग को यूपी सीलडिएफ यानी उत्तरप्रदेश राज्य निर्मान एवं श्रम विकास सहकारी संग लिमिटेड द्वारा बनवाया गया है। वहीं इस बिल्डिंग के निर्मान के बाद ग्राम प्रधान ने घटिया सामगरी से बनी बिल्डिंग के गिर जाने और ग्रामीनों की जनहानी होने का अंदेशा जताया है। हमने जही साब को कंप्लेंड की जही साब ने हमें आश्वाशन दिया कि मतला हॉस्पिटल दुबारा तोड़वा के दुबारा वनवाएंगे। क्या पूरा हॉस्पिटल रेडी हो चुका है जुसमें बीम में सरीया भी बहुत पतली सूथ की पड़ी है। जही साब को कंप्लेंड की जही सामने अस्वाशन दिया कि आगे काम बढ़िया होगा। फिर कुछ टाइम बात जो लिंटर पड़ा था तो लिंटर में थोड़ा बहुत ठीक हुआ था। लेकिन आप एक चीज़ बताइए अगर उस बिल्डिंग के अगर बेस ही मजबूत नहीं होगा तो लिंटर कैसे प्रॉपर वाप करेगा। अगर नहीं सुना आपकी बात को आपकी बात को टाल दिया जैना वरवाई कि आपने वीडियो या देशिंदार या ल्ट्रीम या धियम से कुछी जी एक्शली जैई सर ने हमको आश्वाशन दिया था फुल की यह हम ठीक करवा देंगे तो सर जैई सर ने हम जब फुल आश पर बनवा देंगे अगर सर बाइचांस अगर उसका बेसी कमजोर है बाइचांस करसा लिंटर गे सकता तो जन्मान की आनी हो सकती है इस बिल्डिंग के निर्मान में घपला ही घपला है सबसे पहले तो ये बिल्डिंग चक रोड से नीचे बनाई गई है जिसके चलते बरसात में इसमें पानी भर जाएगा और पानी बाहर निकलने का कोई सवाल ही नहीं उठता दूसरी बात की जाए तो जो बाउंडरी वॉल किया गया है उसमें मात्र दो रदे नीचे लगा कर पूरी चुनाई कर दी गई है जो बरसात में कभी भी दरक कर गिर सकती है निर्मान में 30 मीटर नाली का जिक्र किया गया है जो है ही नहीं जो बीम डाला गया है उसमें मात्र एक सरीया लगाई गई है जो टिक नहीं पाएगा ग्राम प्रधान पुष्पा देवी के पती राम प्रकाश गंगवार को पता चला तो वह पहुँचे और उन्होंने इसका विरोध जताया उन्होंने कहा कि यह निर्मान टिक नहीं पाएगा जिस पर उत्तर प्रदेश राज्य निर्मान एवं श्रम विकास सहकारी संग लिमिटेड के जेई अखिलेश कुमार ने स्विकार करते हुए यह कहा कि हम इसको तोड़ कर दोबारा से बनवाएंगे परन्तु ऐसा नहीं हुआ चुपचाप इस बिल्डिंग को जल्दी जल्दी बना कर ऐसे ही स्वास्थे विभाग के हवाले कर दिया गया ग्रामीनों ने भी इस बात को बताया कि बिल्डिंग बहुत ही घटिया बनाई गई है पीला इंट से बनाई है और बाउंडरी वाल की नीव भी नीचे तक नहीं है मात्र दो रद्दों पर बाउंडरी वाल को खड़ा कर दिया गया है जो कभी भी गिर सकती है ग्रामीनों ने अंदेशा जताया कि यह एक बरसाद भी नहीं जेल पाएगी प्रदान जी को सब बताई प्रदान जी उन्हों आएके कही तो अगांगों बनने कहीं किसी नहीं सुनी आपके चाहरेगा अब साब जाये चाहरा है हमारो जो अस्पताल ठीक होई जानों चाहिए दो सूत की सरिया को लिंटे परोब हो है और बीम में एक सरिया परीव है अध्युज़ सूती जामें जो मरीज इलाज होंता है आमें बेखोद जामें साब बढ़ के मर जांगे जो तो गर जाए रहे कमी इसमें यह यह भी बोवी दवार के अड़ी है यह भी दवार के अड़ी है और इसमें साथ निकर रियता लगा हुआ है अध्युमेंट ना किता बहाने बिखुल प्रदान जी को बता रहा है विभाए नयमारी साथ कोई सुन वायन ऑगी परदान जी को बताया आपसे आम यूर को भूलें खाल जलें आजए इसमें उड़ी है आदेजिए यह वारार इस निर्मान के लिए ठेका 31 लाख 71,000 रुपए में दिया गया है जब कि दर्शाया मात्र 3,71,000 रुपए है 15 माई को MOIC सतीश कुमार चौधरी इस बिल्डिंग का उधगाटन करने पहुँचे जिस पर ग्राम प्रधान पुश्पा देवी और उनके पती तथा ग्रामीरों ने इसका विरोध किया और कहा कि आप जिस बिल्डिंग का उधगाटन कर रहे हो यह बिल्डिंग पीला इंट से बनाई गई है साथ ही इसकी नीम भी गहरी नहीं है हमारे गाव के लोग यहाँ पर दवा लेने आएंगे यह बिल्डिंग गिरी तो जन्हानी हो सकती है इसलिए हम उधगाटन नहीं करने देंगे जिस पर MYC सतीश कुमार ने भोजी पुरा थाना पुलिस को बुला लिया और जबरन फीता काट कर उधगाटन किया प्रधान जी के बात हुई हमारी जो है उनकी जो समस्या थी तो हमने उतको अच्छे से पुना जो है बस यह था कि प्रधान जी को कहीं से लिखिद में उनको पहले मुझे अउगत करा देते तो यह और भी तुरंक हम लोग उत पे ग्राम प्रधान पुश्पा देवी ने इस बाबत मुख्यमंत्री तक इसकी शिकायत की है और घटिया निर्मान की जाँच कर थेकेदार और जेई के खिलाफ कारवाई की मांग की है जिस पर जाँच बैठ गई है अब देखना यह है कि किन-किन भरष्टाचारियों के खिलाफ कारवाई होगी या फिर यह जाँच भी भरष्टाचार की भेंट चड़ जाएगी पर देख रहे हैं तो लाइक और फालो करना न भूले देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए विजिट करें हमारी वेबसाइट www.azadnationnews.com